दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का अपना channel IND Hindi tech में। दोस्तों इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की तरफ से एक बड़ी अपडेट आ चुकी है। जैसा आप लोग चाहते थे, PAN card को Aadhar card से लिंक करने का जो last date था उसे एक्सटेंड कर दिया गया है, उसे बढ़ा दिया गया है। अब तक आप लोगों को पता होगा कि last date 31 मार्च 2021 था, लेकिन इसे बढ़ाकर अब जून तक कर दिया गया है, यानी कि 30 जून 2021 तक आप अपने PAN card के साथ Aadhar card को लिंक कर सकेंगे काफ़ी आसानी से, यानी Aadhar card और PAN card को आपस में लिंक कर सकेंगे। जो कि यहाँ पर ई फिलिंग वेबसाइट पर हम मौजूद है, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के ऑफिशियल वेबसाइट पर। यहाँ पर ऊपर में स्लाइड होते हुए आप देख सकते हैं last date for linking PAN with Aadhaar 30 june 2021, और यहाँ पर ट्विटर हैंडल पर भी ट्वीट करके ये जानकारी दिया गया है कि 31 मार्च 2021 से बढ़ाकर 30 जून 2021 कर दिया गया है, जो कि ये दो बार एक्सटेंड किया गया है। पहले 30 जून 2020 था, इसे बढ़ाया गया 31 मार्च 2021 तक। अब जो है 31 मार्च 2021 से बढ़ाया गया 30 जून 2021 तक। तो PAN card के साथ आधार नंबर को लिंक करने के लिए आपको इसी वेबसाइट पे आ जाना होगा, जो कि आपको सबसे पहले सर्च करना है aadhar pan link. यहाँ पर सर्च करोगे या फिर Aadhaar card PAN card link भी सर्च करोगे तो चलेगा। सबसे ऊपर में आपको एक वेबसाइट, एक लिंक देखने को मिलेगा, इस वाले ऑप्शंस पर आपको क्लिक कर देना रहेगा। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपके सामने कुछ इस प्रकार के इंटरफेस नजर आएंगे। कभी-कभी ऐसा भी होगा कि यहाँ पर जो है लिंक वर्क नहीं करेगा कुछ इस प्रकार से, तो आप लोग रीलोड कर लेना या फिर 5-10 मिनट बाद जो है ट्राई करना, यहाँ पर वर्क करने लगेगा। तो यहाँ पर आपको करना क्या है कि पैन नंबर अपना एंटर करना है, आधार नंबर एंटर करना है और Aadhar card के ऊपर जो नेम है वो एंटर कर देना है। उसके बाद देखिए दोस्तों, अगर जो है आपके Aadhar card में केवल और केवल बर्थ ईयर है तो आप यहाँ पर टिक करिएगा। अगर केवल और केवल बर्थ ईयर नहीं है तो आप यहाँ पर टिक मत करिएगा, यानी कि आपके Aadhar card में वहाँ पर डेट भी दिया गया है, मंथ भी दिया गया है और बर्थ ईयर भी दिया गया है, तो आप इस पर टिक नहीं करिएगा। अगर केवल और केवल बर्थ ईयर है तो आप यहाँ पर टिक करिएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आपको टर्म एंड कंडीशन को एग्री करना है। इमेज कैप्चा जो बताया जाता है वो इमेज कैप्चा आप यहाँ पर जो है डाल दीजिएगा। नीचे में ओटीपी का ऑप्शन आता है, देखिए ये जो है ब्लाइंड लोगों के लिए है, तो यहाँ पर रिक्वेस्ट ओटीपी पर क्लिक करोगे। उसके बाद आपको एक मोबाइल नंबर एंटर करना पड़ेगा, उस पर ओटीपी जाएगा। उसके बाद जो है आप अपने Aadhar card को PAN card के साथ लिंक कर पाओगे। तो चलिए फटाफट हम यहाँ पर डिटेल एंटर करके आपको दिखा देते हैं। उसके बाद ये भी बता देंगे कि कैसे आप चेक कर सकते हैं कि आपका लिंक हुआ या फिर नहीं हुआ। एक बात मैं आपको बताना चाहूंगा कि नाम, डेट ऑफ बर्थ, जेंडर जो है आपका Aadhar card और PAN card के मैच होंगे तभी ये लिंक सक्सेस हो पाएगा, नहीं तो नहीं हो पाएगा। अगर नाम या फिर डेट ऑफ बर्थ या फिर जेंडर में कोई गड़बड़ी है तो आप जो है या तो Aadhar card पर अपडेट करवा लीजिए, नहीं तो PAN Card पर अपडेट कर लीजिए। तो आप जो है ये ऑनलाइन भी कर सकते हैं काफ़ी आसानी से, जो कि हमने डिटेल में वीडियो बना दिया है PAN Card पर अपडेट करने का भी और Aadhar card पर अपडेट करने का भी, जिसका लिंक इस video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को मिल जाएगा। उस पर क्लिक करके आप चाहो तो देख सकते हैं। तो दोस्तों हमने यहाँ पर पूरा डिटेल एंटर कर दिया है। एक बार फिर से उसके बाद Link Aadhaar के ऊपर क्लिक करते हैं। Link Aadhaar के ऊपर क्लिक करने के बाद ये लोडिंग लिया जा रहा है, हम थोड़ा सा इंतजार कर लेते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर लिखा गया है कि आपका जो रिक्वेस्ट है वो यहाँ पर ले लिया गया है और तुरंत से दोस्तों ये जो है लिंक हो जाता है। मैं अभी आपको स्टेटस चेक करके भी दिखाऊंगा। अगर पहले से आपका लिंक रहेगा ना तो यहाँ पर लिखा जाएगा कि आपका पहले से लिंक है, लेकिन ये लिंक नहीं था, इसलिए जो है मेरा रिक्वेस्ट जो है UIDAI के पास भेज दिया गया है वेरिफिकेशन के लिए। और ये जो है इंस्टेंट में लिंक हो जाता है, देरी भी नहीं लगता है। अभी मैं आपको स्टेटस चेक करके भी दिखाता हूँ। कुछ इसी प्रकार से आप भी लिंक कर सकते हैं। चलिए हम बैक आ जाते हैं। बैक आने के बाद ना यहाँ पर सेम उसी प्रकार के इंटरफेस नजर आया है। तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शंस दिखेगा, एक लिंक दिखेगा क्लिक here वाला। तो क्लिक here पर क्लिक करिएगा। इस पर जब क्लिक करोगे ना तो स्टेटस चेक करने की आपको ऑप्शंस आएंगे, जहां पर आपको अपना पैन नंबर एंटर करना है और नीचे में आधार नंबर एंटर करना है। तो चलिए यहाँ पर अभी जो हमने PAN Card और Aadhar card को लिंक किया है वही नंबर एंटर करते हैं। तो हमने यहाँ पर वही PAN Card नंबर और Aadhar card नंबर डाल दिया है जो अभी अभी हमने लिंक किया। और यहाँ पर व्यू Link Aadhar स्टेटस की ऑप्शंस आ रहे हैं, तो इस वाले ऑप्शंस पर हम क्लिक करते हैं। इस वाले ऑप्शंस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर लोडिंग लिया जा रहा है। चलिए हम थोड़ा सा इंतजार कर लेते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर लिखा गया है your PAN is linked to Aadhaar number और Aadhar card की लास्ट फोर डिजिट बताई गई है, यानी कि इंस्टेंट में ये लिंक हो चुका है। तो आप अपने PAN Card में Aadhar card को लिंक इस प्रकार से कर सकते हैं। आधार नंबर और पैन नंबर से आप आपस में दोनों को लिंक कर सकते हैं। तो इस video में डिटेल पूर्वक हमने जानकारी दे दिया है। आशा करेंगे कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और इसी प्रकार के वीडियो प्राप्ति के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं दोस्तों फिर एक नए वीडियो में, हमें दीजिए इजाजत, तब तक के लिए गुड बाय।